watching point Satanand पे आपका स्वागत है। आज हम लोग भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन के बारे में जानेंगे। अठारह ईस्वी में ब्रिटिश आईसीएस ऑफिसर एओ ह्यूम ने भारतीय राष्ट्रीय संघ की स्थापना की, जिसका अधिवेशन पूना में प्रस्तावित किया गया, परंतु उस साल पूना में भयंकर प्लेग फैल गया। फिर अठारह ईस्वी में पूना की जगह बम्बई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में बहत्तर व्यक्तियों के साथ, बहत्तर प्रतिनिधियों के साथ भारतीय राष्ट्रीय संघ का अधिवेशन प्रारंभ हुआ और जिसकी अध्यक्षता उमेश चंद्र बनर्जी कर रहे थे। उक्त अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी ने सुझाव दिया कि इसका नाम भारतीय राष्ट्रीय संघ से बदलकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कर दिया जाए। सर्वसम्मति से सभी सदस्यों ने उस समय उसका नाम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कांग्रेस कर दिया। तो 28 दिसंबर अठारह ईस्वी को कांग्रेस का स्थापना हुआ। उसका पहला अधिवेशन अठारह ईस्वी में बंबई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में हुआ। उस अधिवेशन की अध्यक्षता उमेश चंद्र बनर्जी ने किया। उमेश चंद्र बनर्जी उमेश चंद्र बनर्जी अपने समय के, उस समय के बहुत बड़े महंगे वकील थे, भारत के सबसे महंगे वकील थे। उमेश चंद्र बनर्जी पहले भारतीय थे जिन्होंने ब्रिटेन के हाउस ऑफ कॉमन्स के लिए दो बार चुनाव लड़ा, परंतु दुर्भाग्यवश उन्हें उसमें सफलता नहीं मिली। फिर अठारह में कांग्रेस का अधिवेशन कलकत्ता में आयोजित किया गया। कलकत्ता में कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने किया। दादा भाई नौरोजी अठारह ईस्वी में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन लंदन में स्थापित किए थे। इन्होंने ड्रेन ऑफ वेल्थ नामक पुस्तक लिखा, poverty in un British rule in India लिखा। इन्होंने भारत में पर कैपिटा इनकम का जो संकल्पना है वो सबसे पहले इन्होंने ही दिया था। ये एक बुद्धिजीवी थे, grand old man of India इन्हें कहा जाता है, और ये कपास के व्यापारी भी थे। इन्होंने हाउस ऑफ कॉमन्स के लिए इलेक्शन लड़ा और उसमें निर्वाचित भी हुए। तो दादा भाई नौरोजी प्रथम भारतीय थे जो हाउस ऑफ कॉमन्स के लिए इलेक्शन लड़ने के बाद उसमें सफलता पाए। हालांकि इलेक्शन लड़ने की बात जब आएगी, जो हाउस ऑफ कॉमन्स में इलेक्शन किस भारतीय ने सबसे पहले लड़ा, तो वो उमेश चंद्र बनर्जी थे। इन्होंने दो बार इलेक्शन लड़ा पर दुर्भाग्यवश इन्हें सफलता नहीं मिली। वहीं दादा भाई नौरोजी को सफलता मिली और ये हाउस ऑफ कॉमन्स के लिए निर्वाचित होने वाले प्रथम भारतीय बने। इस अधिवेशन में अठारह के कलकत्ता अधिवेशन में सोलह हजार रुपया खर्चा पड़ी थी। इसमें पच्चीस सौ रुपया उस समय दरभंगा के महाराज महाराजा लक्ष्मेश्वर सिंह ने चंदा के रूप में दिया था। इस अधिवेशन में कांग्रेस के उस समय के जो सॉरी ये ब्रिटेन के जो उस समय के वायसराय थे लॉर्ड डफरिन, उन्होंने उद्यान भोज भी कांग्रेस के प्रतिनिधियों को दिया था। अठारह ईस्वी कांग्रेस का अधिवेशन मद्रास में प्रस्तावित हुआ, जिसकी अध्यक्षता बदरुद्दीन तैयब जी ने किया। बदरुद्दीन तैयब जी बदरुद्दीन तैयब जी बॉम्बे हाई कोर्ट के बहुत बड़े वकील थे और बाद में वो न्यायाधीश भी बने। जब लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक पर केसरी और मराठा नामक पत्रिका गणेश उत्सव उत्सव मनाने इस सबको लेकर के जब उन पर देशद्रोह का मुकदमा चलाया गया तो उस समय बदरुद्दीन तैयब जी न्यायाधीश थे और इन्होंने ही लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक को जमानत दी थी। अठारह इलाहाबाद में कांग्रेस का अधिवेशन किया गया और उसमें उसकी अध्यक्षता जॉर्ज यूल ने किया। जॉर्ज यूल एक बहुत बड़े उद्योगपति थे जो कलकत्ता से संबंधित थे। इस अधिवेशन में आपको जानकर हैरानी हो, हैरानी होगी कि जहां ब्रिटेन के जो वायसराय थे, ब्रिटिश भारत के वायसराय थे लॉर्ड डफरिन, इन्होंने अठारह में कलकत्ता अधिवेशन में कलकत्ता अधिवेशन में जो सारे प्रतिनिधि कांग्रेस के उपस्थित हुए थे उन सभी को उद्यान भोज वेलकम पार्टी दिया था। अठारह में मद्रास में भी इन्होंने वहां के जो गवर्नर थे, मद्रास के गवर्नर को कहा कि आप जो कांग्रेस का जो अधिवेशन हो रहा है उसमें आप लोग उस लोग को स्वागत करिए और सरकारी तौर पर यहाँ भी भोज का आयोजन किया गया और यहाँ भी लोग का स्वागत कांग्रेस प्रतिनिधियों का किया गया। परंतु अठारह सौ अठासी ईस्वी में जब कांग्रेस का जो लोकप्रियता को बढ़ता देख करके ब्रिटिश सरकार घबरा गई और अठारह सौ अठासी ईस्वी में इलाहाबाद में जब कांग्रेस का अधिवेशन प्रस्तावित हुआ तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जगह देने से मना कर दिया। उस समय फिर कांग्रेस के नेताओं ने महाराजा अधिराज लक्ष्मेश्वर सिंह दरभंगा महाराज से संपर्क किया। इन्होंने लोधर काउंसिल एक जगह खरीदकर कांग्रेस को गिफ्ट कर दिया और फिर वहां पे कांग्रेस का अधिवेशन किया गया। अठारह सौ नवासी ईस्वी बंबई बंबई में कांग्रेस का अधिवेशन प्रारंभ हुआ जिसकी अध्यक्षता विलियम वेडरबर्न ने किया। विलियम वेडरबर्न एक आईसीएस ऑफिसर थे, सेवानिवृत्त थे। इनके भाई भी आईसीएस थे, इनके पिताजी भी आईसीएस ऑफिसर थे और ये बंबई के मुख्य सचिव भी थे, जज भी थे। जानकर हैरानी होगी कि विलियम वेडरबर्न के एक भाई थे विलियम जॉन, जिनकी हत्या अठारह सौ सत्तावन क्रांति के दौरान भारत में हो गई थी। अठारह सौ नब्बे ईस्वी कलकत्ता में कांग्रेस का अधिवेशन आयोजित किया गया और उसकी अध्यक्षता सर फिरोज शाह मेहता ने किया। Sir Firoz Shah Mehta Central Bank of India के संस्थापक सदस्य थे, संस्थापक ही कहा जाए। सर फिरोज शाह मेहता नरम दल विचारधारा के लोग थे और ये ब्रिटिश के प्रति सॉफ्ट भी हुआ करते थे। जैसे 1904 ईस्वी में इन्होंने कहा था कांग्रेस के अधिवेशन के कि मैं मानता हूं कि ब्रिटिश का शासन एक ईश्वरीय देन है। उसी प्रकार 1907 ईस्वी में जब कांग्रेस का विभाजन सूरत में हुआ, रास बिहारी बोस की अध्यक्षता में जब कांग्रेस का अधिवेशन प्रारंभ हुआ सूरत में, वहां पे नरम दल और गरम दल के बीच विवाद हो गया। उसमें गरमपंथी के निशाने पर मुख्य रूप से हिंसक रूप से सर फिरोज शाह मेहता पर भी गरमपंथियों ने प्रहार किया था। अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी कांग्रेस का अधिवेशन नागपुर में संपन्न किया गया, जिसकी अध्यक्षता पी आनंद चार्लू ने किया।
पी आनंद चार्लू, ये आपसे पी आनंद पी आनंद चार्लू जो हैं वो द हिंदू नामक जो पत्रिका है, जो अखबार है, जो अभी भी चल रहा है, उसके संस्थापक सदस्यों में पी आनंद चार्लू, सुब्रमण्यम अय्यर और वीर राघवाचारी, ये तीनों मिलकर के उसका अखबार का जो है सो संस्थापक सदस्य हैं। बाद में वीर राघवाचारी, एक आनंद चार्लू जो अध्यक्षता किए नागपुर कांग्रेस अधिवेशन में, इन्होंने द हिंदू अखबार जो है उसका संस्थापक सदस्यों में एक थे, और एक वीर राघवाचारी भी द हिंदू के संस्थापक सदस्यों में एक हैं, जो कांग्रेस के 1920 अधिवेशन जो नागपुर में हुआ था उसकी अध्यक्षता किए थे। फिर चलिए अठारह सौ बिरानवे ईस्वी इलाहाबाद में कांग्रेस का अधिवेशन प्रस्तावित हुआ और किया गया, जिसकी अध्यक्षता वोमेश चंद्र बनर्जी ने किया। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी लाहौर में कांग्रेस का अधिवेशन की अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने किया। अठारह सौ चौरानवे ईस्वी मद्रास में अल्फ्रेड वेब नाम के एक आयरिश संसदीय दल के नेता थे, जो दादा भाई नौरोजी के मित्र थे। उन्होंने उनके इनविटेशन पे भारत आया और उन्होंने वो कांग्रेस अधिवेशन जो उन्नीस सौ अठारह सौ चौरानवे में मद्रास में किया गया उसकी अध्यक्षता की अल्फ्रेड वेब। अठारह सौ पंचानवे पूना में कांग्रेस का अधिवेशन किया गया, उसकी अध्यक्षता सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने किया। सुरेंद्र नाथ बनर्जी जिन्हें राष्ट्रगुरु कहा जाता है, सुरेंद्र नाथ बनर्जी जो अठारह सौ अड़सठ उनहत्तर में सुरेंद्र नाथ बनर्जी, बिहारी लाल गुप्त और रोमेश चंद्र दत्त तीन लोग आईसीएस की एग्जाम देने के लिए ब्रिटेन गए। वहां सुरेंद्र नाथ बनर्जी पास भी कर गए, परंतु जन्म तिथि का जो कुछ विवाद हुआ उसमें इनकी जो इनका जो रिजल्ट था उसको अयोग्य घोषित कर दिया गया। इसके बाद ये अदालती प्रक्रिया में गए। फिर अठारह सौ इकहत्तर में अदालती हस्तक्षेप के बाद ये फिर आईसीएस की परीक्षा दिया और उसमें सफलता प्राप्त किया और बाद में आके सिलहट का डिप्टी कलेक्टर बने। हालांकि नस्लीय भेदभाव का आरोप लगा करके ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इन्हें बर्खास्त कर दिया। बाद में ये अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में इंडियन एसोसिएशन नाम का एक भारतीय संगठन बनाया, जिसके अध्यक्ष सुरेंद्रनाथ बनर्जी थे और जिसके सचिव आनंद मोहन बोस हुआ करते थे। सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की और अठारह सौ पचासी ईस्वी में जब कांग्रेस का अधिवेशन पहले बंबई में आयोजित किया गया उस समय सुरेंद्रनाथ बनर्जी को भी उसमें आमंत्रित किया गया। परंतु अठारह सौ पचासी ईस्वी में सुरेंद्रनाथ बनर्जी का जो संगठन था इंडियन एसोसिएशन, उसका अध्यक्ष, उसका जो अधिवेशन था वो कलकत्ता में प्रस्तावित था और वहां वो अधिवेशन हो रहा था। इस कारण सुरेंद्रनाथ बनर्जी अठारह सौ पचासी के बंबई में कांग्रेस अधिवेशन जो उमेश चंद्र बनर्जी की अध्यक्षता में हो रही थी उसमें वो शामिल नहीं हुए, उसमें वो भाग नहीं लिए। बाद में दादा भाई नौरोजी के मध्यस्थता में इंडियन एसोसिएशन की जो है सो विलय कांग्रेस में करा लिया गया और अठारह सौ पंचानवे में पूना में सुरेंद्रनाथ बनर्जी जो है सो इसकी अध्यक्षता किए।
फिर अठारह सौ छियानवे ईस्वी में कलकत्ता में कांग्रेस का अधिवेशन किया गया, उसकी अध्यक्षता रहीमतुल्लाह सयानी किए। इन्होंने अल्पसंख्यक मुस्लिम वर्गों से कांग्रेस में जुड़ने का आह्वान किया और वंदे मातरम जो बंकिम चंद्र चटर्जी के आनंद मठ से लिया गया है गीत है, उसका जो है सो वंदे मातरम का गायन सार्वजनिक रूप से सर्वप्रथम कांग्रेस के अठारह सौ छियानवे कलकत्ता अधिवेशन में ही किया गया। अठारह सौ संतानवे अमरावती सी शंकरन नायर, अठारह सौ संतानवे में अमरावती में कांग्रेस का अधिवेशन किया गया और उसका अध्यक्षता सी शंकरन नायर किए। सी शंकरन नायर 1902 में रैले कमीशन के सदस्य बने, फिर बाद में इन्हें नाइटहुड की उपाधि मिली, फिर ये जज भी बने, ये बहुत बड़े वकील भी थे मद्रास हाईकोर्ट में, ये जज भी बने और इन्होंने एक निर्णय दिया था कि धर्मांतरण किया गया जो दूसरे धर्म से लोग धर्मांतरित करके हिंदू धर्म में आए हैं उन्हें बहिष्कृत नहीं माना जा सकता। 1914 ईस्वी में इन्होंने ये निर्णय दिया था सी शंकरन नायर ने। बाद में वायसराय काउंसिल के सदस्य भी बने और 1919 में जो मॉर्ली मिंटो रिफॉर्म आया था जिसमें पंच जिसमें प्रांतों में द्वैत शासन व्यवस्था लग गया था, उसको लागू कराने में, उसको सफलतापूर्वक लागू करने में सी शंकरन नायर का भी महत्वपूर्ण भूमिका था। हालांकि 1919 ईस्वी में ही जब जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ तो उससे दुखी होकर सी शंकरन नायर ने वायसराय काउंसिल से इस्तीफा दे दिया। वो गांधी एंड एनार्की नामक एक पुस्तक भी लिखे जिसमें उन्होंने गांधीवादी पद्धति का विरोध किया। उन्होंने कहा कि गांधीवादी पद्धति जो है वो सारी विफलताओं, असफलताओं और असंतोष का जननी है। इसमें उन्होंने उसी पुस्तक में इन्होंने यह भी लिखा कि यह जो जलियांवाला बाग हत्याकांड है उस सब का जो मुख्य रूप से जो इसका कारण है वो माइकल ओ डायर का निर्णय ही है, जिसके कारण माइकल ओ डायर ने ब्रिटेन से इन पर मानहानि का मुकदमा दायर कर दिया। हालांकि उस मानहानि के मुकदमा में सी शंकरन नायर की हार तो जरूर हुई, परंतु ब्रिटिश सरकार को सोचने पर यह मजबूर होना पड़ा कि अब भारत में अधिक दिनों तक हम शासन नहीं कर पाएंगे। अठारह सौ अंठानवे ईस्वी मद्रास में आयोजित किया गया कांग्रेस का अधिवेशन, जिसमें आनंद मोहन बोस ने उसकी अध्यक्षता की। हाँ, वही आनंद मोहन बोस जो अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में सुरेंद्रनाथ बनर्जी के साथ मिलकर इंडियन एसोसिएशन की स्थापना किया था, जिसमें सुरेंद्रनाथ बनर्जी उसके अध्यक्ष थे और आनंद मोहन बोस उसके सचिव थे। हालांकि ब्रह्म समाज में जो विभाजित 1828 में ब्रह्म समाज का स्थापना हुआ था, राजा राम मोहन राय और द्वारिकानाथ टैगोर, रविन्द्रनाथ टैगोर के दादाजी थे द्वारिकानाथ टैगोर, उनके द्वारा उसमें बाद में आके उसमें विभाजित हुआ, विभाजन हुआ। 1866 में उसका विभाजन हो गया, जिसमें आदि ब्रह्म समाज वो देवेंद्रनाथ टैगोर के नेतृत्व में चला और भारत के ब्रह्म समाज वो आपसे केशव चंद्र सेन के नेतृत्व में चला, जिसमें केशव चंद्र सेन के नेतृत्व में चलने वाले भारत के ब्रह्म समाज में फिर विभाजन हो गया। 1875 के बाद 75 से 80 के बीच उसमें विभाजन हो गया और फिर उसमें से एक साधारण ब्रह्म समाज नामक शाखा निकला, जिसकी अध्यक्षता आनंद मोहन बोस ही कर रहे थे।
तो आनंद मोहन बोस ने अठारह सौ अंठानवे में मद्रास में जो कांग्रेस सेशन था उसकी अध्यक्षता की। 1899 लखनऊ में अधिवेशन आयोजित किया गया जिसकी अध्यक्षता रोमेश चंद्र दत्त ने की। रोमेश चंद्र दत्त 1871 में, ये भी अठारह सौ उनहत्तर में सुरेंद्रनाथ बनर्जी के साथ आईसीएस की परीक्षा देने के लिए ब्रिटेन गए थे और उसमें इन्होंने सफलता पाई थी और 1871 में अलीपुर के डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के पद पर ज्वाइन किया था और बाद में सेवानिवृत्त होने के बाद इन्होंने कांग्रेस की राजनीति से अपने को जोड़ा और 1899 ईस्वी में लखनऊ कांग्रेस की अध्यक्षता किया अधिवेशन के। 1900 लाहौर एन गणेश चंदावरकर, 1900 में लाहौर में कांग्रेस का अधिवेशन आयोजित किया गया और जिसके अध्यक्ष एन गणेश चंदावरकर हुए। एन गणेश चंदावरकर प्रार्थना समाज में महादेव गोविंद रानाडे जो थे उनके साथ मिलकर प्रार्थना समाज का स्थापना किया और प्रार्थना समाज में ये महादेव गोविंद रानाडे के बाद इन्हीं का स्थान माना जाता है। 1900 में एम जी रानाडे के मृत्यु होने के बाद एन गणेश चंदावरकर ही <coughs> प्रार्थना समाज को संचालित करने लगे थे। तो एन गणेश चंदावरकर ने लाहौर कांग्रेस की अधिवेशन 1900 में किया। 1901 ईस्वी कलकत्ता, कलकत्ता में 1901 ईस्वी में कांग्रेस का अधिवेशन आयोजित किया गया और उसकी अध्यक्षता दिनशा वाचा ने किया। अब आप कुछ इसमें से जान जाइए। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी लाहौर में दादा भाई नौरोजी ने कांग्रेस की अध्यक्षता की और अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में ही गांधी जी साउथ अफ्रीका के लिए दादा अब्दुल्ला का केस लड़ने के लिए भारत से साउथ अफ्रीका चले गए। फिर 1901 ईस्वी में, अठारह सौ तिरानवे के बाद 1901 ईस्वी में वो आए और 1901 ईस्वी में उन्होंने जब वो भारत आए तो सबसे पहले कांग्रेस के अधिवेशन में उन्होंने जो भाग लिया था वो 1901 ईस्वी में ही भाग लिया था। कलकत्ता कांग्रेस अधिवेशन जो दिनशा वाचा की अध्यक्षता में हुई थी उसी में महात्मा गांधी ने भाग लिया था। इसी प्रकार 1890 ईस्वी में कलकत्ता में कांग्रेस का अधिवेशन सर फिरोज शाह मेहता की अध्यक्षता में की गई। इसमें भारत की सर्वप्रथम स्नातक महिला कादम्बिनी गांगुली ने भाग लिया और कांग्रेस के अधिवेशन को संबोधित किया था। तो आज हम 1885 ईस्वी से 1901 ईस्वी तक कांग्रेस के अधिवेशन के बारे में जानकारी प्राप्त किए। अब अगले दिन हम 1901 के बाद कांग्रेस के अधिवेशन के बारे में जो है उसके बारे में चर्चा करेंगे। धन्यवाद।